तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे आपके क्लास टेन से चैप्टर the cat. और मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने आपके सिलेबस के सभी चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको देखना है तो ऊपर आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, वरना आप हमारे चैनल को विजिट करो। और दोस्तों आगे जाकर अगर आपको क्लास इलेवन और क्लास ट्वेल्व के सभी चैप्टर्स के अपडेट्स चाहिए तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लो। तो दोस्तों चलिए अब कहानी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर कहानी की शुरुआत होती है कैट के छोटे से डिस्क्रिप्शन से। तो यहाँ बताया गया है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सोचते हैं कि एक कैट अनइंटेलिजेंट एनिमल है, मतलब कि कैट चालाक नहीं होता या कैट के अंदर ज़्यादा नॉलेज नहीं होता, वो सिर्फ आराम करता है और उसे किसी किसी चीज़ की परवाह नहीं है सिवाय मिल्क यानी कि दूध और माइस यानी कि चूहे के बच्चे के सिवा। मतलब कि हम कैट को सिर्फ इतना जानते हैं कि वो दूध और चूहे को देखकर भागती है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कहा गया है कि कैट का और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जो कि ह्यूमन बींग्स यानी कि जो कि हमें नहीं पता। और अब यहाँ पर बताया गया है स्टोरी में कि एक कैट एक एथलीट भी हो सकता है, एक एक्रोबैट भी हो सकता है और एक ग्रीम फाइटर भी हो सकता है। और दोस्तों यहाँ पर एक कैट के एग्जाम्पल को लेकर हमें इस कहानी को बताया गया है। तो यहाँ पर कहा गया है कि एक घर में एक बिल्ली रहती है और वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं। तो घर के लोग उस बिल्ली को अटेंशन नहीं देते यानी कि भाव नहीं देते। तो वो बिल्ली हमेशा ट्राई करती है कि कैसे घर के लोग उसे अटेंशन दे यानी कि उस बिल्ली को भाव दे। ये बिल्ली चूहे के होल को यानी कि माउस होल को एक से दो घंटे देखते रहती है। याद रखना दोस्तों एक से दो घंटे, क्योंकि एमसीक्यू में आता है अक्सर। तो ये एक से दो घंटे चूहे के होल को देखते रहती है। क्यों? क्योंकि ये बोर्डम यानी कि ये बोर होने से बचे ताकि इसका टाइम पास हो जाए। और स्टोरी कुछ आगे बढ़ता है और फिर हमें ये बताया जाता है कि आप जो बिल्ली का असल रूप होता है वो आपको नज़र आएगा इवनिंग में यानी कि शाम के समय। और जब इस घर की फैमिली चाय पीने बैठती है तो ये बिल्ली उन फैमिली मेम्बर्स के पाँव के पास जाकर चिल्लाती है और ये अपने आप को रगड़ती है ताकि फैमिली मेम्बर्स इसके ऊपर ध्यान दे और इसे भी कुछ खाने को मिल सके। और अगर यदि कभी घर में गेस्ट हो यानी कि मेहमान हो, तब ये बिल्ली उस मेहमान के पास जाती है। क्यों? क्योंकि इसे पता है कि जब भी घर में किसी भी घर में मेहमान आते हैं तो सबसे अच्छा खाने पीने का सामान उनके पास होता है। तो ये बिल्ली इसलिए मेहमान के पास जाती है ताकि मेहमान इसे कुछ अच्छे खाने को दे दे। और अब ये बताया गया है कि जब ये बिल्ली जाती है मेहमान के पास तो कुछ समय क्या होता है, जो मेहमान है वो इस बिल्ली को लात मारकर दूर फेंक देते हैं और कहते हैं पुअर पुसी पुअर पुसी। तो मेहमान ने बिल्ली को दूर फेंक दिया लात से मारकर। तो फिर बिल्ली क्या करती है, वो मेहमान के पाँव के पास जाती है और उसके पाँव को काट लेती है। और फिर ये जो मेहमान है ये कहता है कि इस बिल्ली ने मुझे काटा। तो वहाँ के वहाँ पर जितने भी फैमिली मेम्बर्स बैठे हुए हैं वो कहते हैं कि क्या ये स्वीट नहीं है, ये बिल्ली क्या स्वीट नहीं है, क्या ये इंटेलिजेंट नहीं है, ये सिर्फ ये चाहती है कि तुम इसे कुछ खाने को दे दो, तो तुम क्योंकि नहीं दे रहे हो कुछ खाने को तो इसलिए इसने तुम्हें काटा। सो जैसा फैमिली मेम्बर्स ने मेहमान से कहा, मेहमान वैसा नहीं करता है, ये इस बिल्ली को लात से मारता है और विंडो के बाहर फेंक देता है। सो अब फाइनली इस बिल्ली को एक मछली मिलता है और इस मछली को लेने के बाद ये बिल्ली उस मेहमान को अपने आँख से देखता है, यानी कि ये गौर से देखता है और ये मन ही मन कहता है अनदर टाइम my friend, मतलब कि अगली बार अगर मैं तुम्हारे सामने आया तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अब ये कहानी का लास्ट पार्ट है। यहाँ पर बताया गया है कि जब फैमिली चाय पी लेती है तो वो आग के बीच गैदर होती है, मतलब कि वो आग के बीच राउंड बनाकर बैठती है। तो अब ये जो कैट है ये रूम से बाहर निकल जाता है और अब क्योंकि शाम हो गया है तो कैट का जो रियल लाइफ है वो अब शुरू हुआ है। अब ये बिल्ली बैकयार्ड में जाती है और बैकयार्ड में जाने के बाद ये छत पर चढ़ती है। तो एक छत से ये अब दूसरे छत पर जाती है, मतलब कि ये एक साइड से दूसरे साइड में जाती है। तो यहाँ पर ये जैसे ही आती है ये बिल्कुल साइलेंट हो जाती है, मतलब कि ये आवाज़ भी नहीं निकालती। क्यों? क्योंकि इसके दुश्मन को पता चल जाएगा इसके आने का। तो अब यहाँ पर बात ये आता है कि इस बिल्ली के दुश्मन कौन है। तो दोस्तों कहानी में बताया गया है कि इस बिल्ली का जो दुश्मन है उसमें से है कुत्ते, यानी कि डॉग्स, और छोटे-छोटे बच्चे जो कि स्टोन्स यानी कि जो कि पत्थर लेकर रहते हैं इस बिल्ली को मारने के लिए। तो यहाँ पर आने के बाद बिल्ली अपने बॉडी को स्ट्रेच करता है क्योंकि ये चेक कर रहा है कि इसका बॉडी पूरा वर्किंग कंडीशन में है या नहीं। सो यहीं पर दोस्तों ये कहानी एंड होता है और सिर्फ एंड में ये बताया गया है कि जब लोग एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं तो उस वक्त बिल्ली को बहुत तकलीफ़ होता है, मतलब कि जब लोग अपनी लोकेशन को चेंज करते हैं तो उससे बिल्ली को तकलीफ़ होता है, क्योंकि बिल्ली को दोस्तों अपने कंट्री चेंज करने का मन नहीं करता। उसका ये मन होता है कि जहाँ वो हमेशा से रही है वो हमेशा वहीं रहे। और एंड में ये बताया गया है कि जब फैमिली जगह को चेंज करे, मतलब कि वो एक जगह से दूसरे जगह पर जाए, तो वो अपने बिल्ली यानी कि वो अपने कैट को वहीं पर छोड़ दे न्यू टेनेंट्स के साथ। मतलब कि जब कोई एक जगह को छोड़कर दूसरे जगह पर जाता है तो वो जो पुराना जगह है वहाँ पर न्यू टेनेंट्स आते हैं। तो यहाँ कहा गया है कि आप अपनी बिल्ली को वहीं छोड़ दे ताकि बिल्ली वहाँ अपने पुराने जगह पर खुश रह सके। सो यहीं पर ये कहानी एंड होता है। मुझे उम्मीद है जो आपको क्लास में बहुत दिनों से समझ में नहीं आया होगा वो मैंने आपको पाँच से छः मिनट की वीडियो में बता दिया।